नमस्कार दोस्तों, वीडियो की शुरुआत में मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। ये चार्ट में ये जो ब्लू लाइन देख रहे हो ये Reliance की प्राइस मूवमेंट है और ये जो ऑरेंज वाली लाइन है ये nifty की प्राइस मूवमेंट है। जैसे आपको मालूम ही है कि nifty या ओवरऑल मार्केट जो है वो यहाँ से ये बहुत बड़ा डाउनफॉल हुआ है कि नहीं फरवरी महीने में, और मार्च में यहाँ से फिर ये थोड़ा रिकवर हुआ। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ देखो, अप्रैल महीने में इंडिया में कोरोना की केसेस बढ़ रही थी, है कि नहीं, लेकिन फिर भी nifty जो है वो नीचे जाने की तैयार नहीं थी। तो इसका रीज़न क्या है, मेन रीज़न क्या है? वैसे तो इसका बहुत सारा रीज़न है, लेकिन मुझे लगता है जो प्राइम रीज़न है, one of the prime reason, वो है Reliance की प्राइस मूवमेंट। Reliance nifty को नीचे नहीं जाने दे रहा था, इनफैक्ट ये ऊपर ही खींच रहा था। तो ऐसा क्यों होता है? एक स्टॉक एक इंडेक्स को कैसे खींच सकता है? तो इसका रीज़न है इसका weightage. Reliance का weightage जो है वो nifty 50 में सबसे ज़्यादा है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग इसी का ऊपर चर्चा करेंगे, कौन सी कंपनी का कितना weightage है nifty 50 index में। ठीक उसी तरह हम लोग bank nifty का भी जानेंगे कौन सी बैंक्स की weightage कितनी है nifty bank में, ठीक है। और फाइनली मैं आपको एक स्ट्रैटेजी बताऊंगा, मतलब bank nifty में आप कैसे ट्रेड करोगे स्टॉक की मूवमेंट देख के, ठीक है। तो फ्रेंड्स, मैं हूं राजीव और आपका अपना चैनल Updex में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल देख रहे हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना और साथ में ये बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ताकि हम लोग का वीडियो अपलोड आपसे फिर छूट ना जाए। तो चलिए दोस्तों, अभी हम लोग जानते हैं nifty या bank nifty में कौन सी कंपनी का कितना weightage है। तो इसके लिए आपको nse का वेबसाइट में आना पड़ेगा और यहाँ पर प्रोडक्ट्स में आइए और इंडाइसेस, यहाँ पर आपको हर इंडाइसेस की इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, जैसे अबाउट इंडाइसेस। तो हमें क्या चाहिए, nifty index की इंफॉर्मेशन चाहिए। तो हम लोग जानेंगे nifty 50 में कितना कंपनीज है और कौन सी कंपनी का कितना weightage है, ठीक है। तो अगर आपको पूरा लिस्ट चाहिए तो उसके लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा download list of nifty 50 stocks. तो ये डाउनलोड हो गया। यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं क्या क्या कंपनीज है nifty 50 में। तो यहाँ पर देखो कंपनीज है और यहाँ पर आपका सेक्टर्स भी मिल जाएगा, कौन सी कंपनी कौन सी सेक्टर्स की अंदर है, और यहाँ पर सिंबल।
तो यहाँ पर देखो आप पचास टू कंपनीज और यहाँ अदानी पोर्ट से लेके जी एंटरटेनमेंट लिमिटेड तक है। और अभी हम लोग देखते हैं कौन सी कंपनी का कितना weightage है और उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको सिर्फ टॉप टेन होल्डिंग्स का ही इंफॉर्मेशन मिलेगा, weightage की इंफॉर्मेशन। तो यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर सेक्टर्स भी दिया हुआ है, कौन सी सेक्टर का कितना weightage है। जैसे फाइनेंशियल सर्विसेज का weightage सबसे ज़्यादा है 33.33 परसेंटेज, उसके बाद IT, उसके बाद ऑयल एंड गैस, उसके बाद कंज्यूमर गुड्स और बाकी सारा सेक्टर्स। और सबसे ज़्यादा weightage जो है कंपनी की हिसाब से वो देखो रिलायंस, ये अराउंड 12 परसेंट की weightage है, ठीक है। उसके बाद है HDFC Bank और यहाँ पर जो फाइनेंशियल सर्विसेज है ना, ये इसमें बैंक्स भी है, जैसे HDFC banks है और HDFC भी है। तो इसीलिए क्योंकि इसका weightage सबसे ज़्यादा था Reliance industries around 12 percent, so Reliance ही nifty को ऊपर की तरफ खींच रहा था, ठीक है। अगर nifty और HDFC Bank की मूवमेंट जो है वो बुलिश रहता है, आप आंख बंद करके यकीन कर सकते हो कि nifty की जो मूवमेंट होगी वो ऊपर की तरफ भी होगी। ऐसा बहुत rare of the rarest case होगा कि ये दोनों कंपनी बुलिश है फिर भी nifty नीचे जा रहा है, ऐसा बहुत रेयर होगा, ठीक है। तो ये तो गया nifty का होल्डिंग्स और इसका weightage. अभी हम लोग bank nifty का weightage देखते हैं, उसका भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर ही मिलेगी। उसके लिए आपको सेक्टरल इंडाइसेस में आना पड़ेगा और यहाँ पर nifty bank index, तो सिमिलरली यहाँ पर भी आप ये डाउनलोड कर सकते हो, इसमें कितना कंपनी है। तो ये डाउनलोड हो गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो bank nifty में कितनी कंपनीज है। तो bank nifty में टोटल 12 कंपनीज है, एक्सिस बैंक से लेके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। अभी हम लोग इन कंपनीज का weightage देखते हैं, तो उसके लिए भी फिर से आपको यहाँ पर ही आना पड़ेगा और यहाँ पर डाउनलोड फैक्ट शीट, ये पीडीएफ फाइल में है। तो nifty की तरह यहाँ पर भी आप देख सकते हो आ, सब बैंक्स की कितनी weightage है। सो हाईएस्ट weightage जो है वो HDFC Bank का है, वो है 32.58 परसेंट। उसके बाद आईसीआईसीआई बैंक ये लगभग 20 परसेंट है, फिर कोटक महिंद्रा बैंक, एक्सिस बैंक। और एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखो, ये चारों जो बैंक्स है, जो हाईएस्ट weightage रहने वाला बैंक्स है, वो ये चारों प्राइवेट सेक्टर बैंक्स ही है। उसके बाद स्टेट बैंक 10 परसेंट की weightage है। और ये जो weightage है ये बीच बीच में चेंज भी होता है। और ये यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन ही मिलेगी। यहाँ पर देखो ये data as on twenty ninth May 2020, ठीक है।
तो ऐसे ही आपको देखना पड़ेगा कौन सी कंपनी का कितना weightage है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे हाईएस्ट weightage है 32 परसेंट वो HDFC Bank का। तो HDFC Bank जो है वो bank nifty को बहुत इन्फ्लुएंस करेगा। वो कैसे मैं आपको दिखाता हूँ और अकॉर्डिंगली आप ट्रेड भी कर सकते हो। तो पहले मैं इसको डिलीट कर देता हूँ nifty को, और हम लोग क्या करेंगे, bank nifty लाएंगे यहाँ पर। मैं यहाँ पर मेनली आपको bank nifty और HDFC Bank का कोरिलेशन दिखाऊंगा, इन दोनों स्क्रिप्ट का कोरिलेशन कैसा है, कितना मिलता जुलता है। तो यहाँ पर हम लोग HDFC Bank डालेंगे कि ये वाला HDFC Bank, okay आ गया। यहाँ पर आप देखो bank nifty और HDFC का जो प्राइस मूवमेंट है वो एकदम डिट्टो है, बिल्कुल डिट्टो है कि नहीं। आप एकदम पूरा हिस्टोरिकल डेटा देखो, ये bank nifty और HDFC Bank का प्राइस मूवमेंट बिल्कुल सेम है, है कि नहीं। तो यहाँ से आप एक स्ट्रैटेजी बना सकते हो। HDFC Bank का स्टॉक देखो पहले, उसका प्राइस मूवमेंट कैसा है। अगर HDFC Bank बुलिश है तो आप bank nifty में बुलिश ट्रेड करो, अगर बेरिश है तो फिर बेरिश। तो उसके लिए आपको HDFC Bank का कुछ न्यूज़ में ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे इसका अर्निंग्स, ठीक है। तो, तो अर्निंग्स देख के आप bank nifty और HDFC Bank दोनों में ट्रेड कर सको, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही है। उम्मीद करता हूँ मैंने जो बोलने की कोशिश की वो आपको समझ आ गया। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको प्लीज़ लाइक और शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, thanks for watching, take care.